अगर अब आपने gst portal से time to time data download नहीं किया तो हो सकता है बाद में आप कभी भी वो डेटा डाउनलोड नहीं कर पाओ। जी हाँ दोस्तों, GSTN portal पर पोर्टल पर अब एक ये इश्यू आ रहा है कि हम पुराने सालों का डेटा डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। आइए मैं दिखाता हूँ आपको। हम चलते हैं लेजर्स में, इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी लेजर में मैं आपको दिखाता हूँ। अगर जिनको पता नहीं है कि इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी लेजर क्या है, तो बेसिकली इस लायबिलिटी में जितने भी आपने रिटर्न वगैरह से रिलेटेड लायबिलिटीज़ पे करी है, फॉर एग्जांपल जब आप रिटर्न भर रहे थे तो आपने आपकी जो लायबिलिटी या तो क्रेडिट लेजर से डेबिट हुआ होगा या फिर आपने कैश में पे करी होगी, वो सारी लायबिलिटी आती है। उसके साथ साथ अगर कोई अपील, रिवीजन, रिव्यू, रेक्टिफिकेशन से रिलेटेड कोई अगर रिडक्शन और इन्हांसमेंट होता है लायबिलिटी में, उसकी डिटेल आती है। कोई डिमांड आपने पे करी है उसकी लायबिलिटी आपने पे करी है, वो डिटेल आती है। तो बेसिकली जो भी आपने पेमेंट्स किए हैं वो आप इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी लेजर में जाके देख सकते हो। ये एक से आठ पॉइंट है जो आपके लिए काफ़ी काम के हो सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी को डिटेल में समझने के लिए। मैंने अभी इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी लेजर इसलिए पकड़ा है अभी क्योंकि ये मंथ वाइज डेटा दिखाता है। इसमें मंथ वाइज डेटा चलिए देखते हैं एक बार कि मैं कौन से पीरियड की बात कर रहा हूँ कि कब का डेटा सिस्टम उड़ा रहा है। अगर मैं 19 अभी लेटेस्ट का डेटा देखूँ, 19-20 का मार्च का, तो मुझे सिस्टम अभी डेटा दिखा रहा है। ये देख सकते हो आप, other than reverse charge debit debit credit credit, तो ये कैश का क्रेडिट के थ्रू बैलेंस हो रहा है उसमें, और ये डेबिट के थ्रू आपकी रिटर्न रिलेटेड एंट्रीज हैं ये। तो ये जो भी आपने पेमेंट किए हैं आप यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन अब जब मैं 17-18 का डेटा देखता हूँ, अगर मैं अगस्त का देख रहा हूँ 17-18 का डेटा, तो अगस्त का तो मुझे दिखा रहा है ये। अगर बट मैं जुलाई का डेटा देखता हूँ, हालांकि जुलाई में वैसा कुछ डेटा होगा नहीं, जुलाई में कुछ डेटा होगा नहीं क्योंकि जुलाई में कुछ पेमेंट ही नहीं हुए थे, जुलाई में रिटर्न्स भी नहीं गई थी 17-18 में। बट यहाँ पे ये बोल रहा है maximum period selected for which the ledger can be viewed is for last three years, मतलब आज से लास्ट 3 साल तक का ही डेटा आप देख सकते हो, उससे पहले का डेटा आप नहीं देख पाओगे। तो मतलब अगर मैं सितंबर में जाके देखूंगा तो मुझे अगस्त 2017-18 का भी डेटा नहीं दिखने वाला है। तो मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ये चीज़, वो इसलिए बता रहा हूँ कि आपको टाइम टू टाइम अपना डेटा डाउनलोड करके उसका बैकअप लेना आप सब लोगों के लिए ज़रूरी है। तो मेरी आप सब लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि टाइम टू टाइम पोर्टल से जो भी आपको लगता है कि ये डेटा आपको चाहिए, उस डेटा को time to time time to time month wise आप डाउनलोड कीजिए, या क्वार्टरली डाउनलोड कीजिए, या ईयरली डाउनलोड कीजिए। साल में एटलीस्ट एक बार तो आप डाउनलोड करिए करिए। अब हम देखते हैं क्या ऐसा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में भी हो रहा है अभी। तो चलिए दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में भी देखते हैं हम कि इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्या सीन है। हम देखते हैं जुलाई 2017 से देखते हैं डेटा।
जुलाई 2017 से देख रहे हैं तो अभी डेटा दिखा रहा है वो क्रेडिट लेजर में। इसका कारण ये भी हो सकता है कि जुलाई की जो रिटर्न गई थी वो गई थी अगस्त में, तो अभी उस रिटर्न फाइलिंग के पीरियड को तीन साल नहीं हुए हैं। बट मुझे डेफिनेटली लग रहा है कि जब हम नेक्स्ट मंथ देखेंगे तो हमें ये डेटा भी शायद सिस्टम नहीं दिखाएगा और यहाँ पे भी वो मैसेज आने वाला है कि तीन साल से पुराना डेटा हम आपको नहीं दिखाएंगे। हालांकि मुझे नहीं लगता कि कहीं कानून में ये चीज़ लिखी हुई है कि gst portal कितने साल के लिए डेटा रखेगा या नहीं रखेगा, बट अगर लॉजिकली देखा जाए तो डेटा शुरू से लेके एंड तक पोर्टल पे होना चाहिए। डेटा ऐसे पोर्टल से उड़ना, पोर्टल से हटाना किसी भी हद तक कोई लॉजिकल पॉइंट मुझे नहीं लगता है। इससे आगे हमें आप सबको इवन असेसिंग ऑफिसर्स तक को भी असेसमेंट करने में काफ़ी दिक्कत आने वाली है। कहाँ से हो सकता है असेसिंग ऑफिसर्स के पास वो डेटा हो, वो देख पाएँ, बट हम जब असेसमेंट करवाएंगे तो उसमें दिक्कत आने वाली है। लोन कानून में लिखा है कि भैया एनुअल रिटर्न फाइल करने तक पाँच साल तक आपका असेसमेंट हो सकता है, पाँच साल तक नोटिस आ सकता है, तो कम से कम वो पाँच छः साल तक के पीरियड के लिए तो ऑनलाइन डेटा रहना चाहिए था। हम इवन आप लोग नहीं, मैंने मेरी खुद की आदत नहीं थी डाउनलोड करने की कि ये विश्वास था कि भाई पोर्टल पे तो डेटा डेटा है ही, मैं कभी भी जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। बट अब लग रहा है कि हमें time to time at least at least मैं तो ये कहूँगा कि हर क्वार्टरली आप डाउनलोड कीजिए, अगर क्वार्टरली भी नहीं भी कर पाते हैं तो मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ईयरली बेसिस पे डेटा डाउनलोड करिए ही करिए। अगर आपने अब ये वीडियो देखा है तो प्लीज़ आप अभी जाके सारे पीरियड का डेटा डाउनलोड करिए, क्योंकि एक महीना लेट होते ही आप एक महीने से डेटा कम डाउनलोड कर पाओगे। अगले महीने आप बैठोगे तो अगेन एक एक महीना ऊपर होता जाएगा। तो प्लीज़ मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आज ही जाके जैसे आप ये वीडियो देखें, जैसे ही आप अपना पोर्टल लॉगिन करें, आप अपना सबसे पहले डेटा मंथ वाइज, क्वार्टरली या सिक्स मंथली जितने भी पीरियड का सिस्टम अलाउ करता है, आप प्लीज़ वो डेटा डाउनलोड कीजिए और उसका एक बैकअप प्रॉपर बना के रखिए ताकि आगे असेसमेंट में हमें दिक्कत नहीं आए। तो ये थी दोस्तों आज की अपडेट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। वैसे अगली वीडियो, अगली वीडियो मैंने आपको पहले ही बताया था कि नेक्स्ट हम gstr 9 पे डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। एक दो दिन में वीडियोज़ आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।